अज हम चिकन मैं चीज बॉल्स बना रहे हैं उसके लिए हमने एक कप मैकरॉणी लेकर उसमें नमक और फ़ टीस्पून तेल दालकर पांच से छे मिनट तक बॉल कर लिया है फिर इसे चान लिया है हमने 250 ग्राम बॉनलिस चिकन लेकर उसे थोड़ा सा नमक और एक टीस्पून अध्रकलसन डालकर बॉल कर लिया है और बाद में श्रेड कर लिया है एक पैन में हम दो टेबल स्पून के करीब मखन डाल देंगे बटर मक्खन मेल्ट हो जाने के बाद हम इसमें 2 टेबल स्पून भर कर मैदा डाल देंगे फ्लेम को मेडियम करके हम मैदे को अच्छी तरह से भून लेंगे मक्खन के साथ दो से तीन मिनिट लो फ्लेम पर भूनना है हमें इसका कलर चेंज नहीं होने देना है बस लो फ्लेम पर भूनना है मैदा अच्छी तरह भूना गया है हम फ्लेम को लो ही रखेंगे और इसमें दूद डाल देंगे धीरे धीरे करके दूद्ध डालेंगे और एक हाथ से इस तरह से चलाते रहेंगे हमें इसे ध्यान से करना है हमें गुट्लियों को नहीं बनने देना है इसमें इसे continuous हमने चलाया है हमने इसमें दूद एक कप भर कराइट किया है याने की 250 ml दूद्ध, हम इसमें थोड़ा नमक अड़ कर देंगे, नमक हम कम डाल रहे हैं, क्योंकि हमने इसमें मक्षन डाला है और हम चीज भी डालने वाले हैं, इसलिए नमक को ध्यान से डालें, एक टी स्पून भरकर सफेद मिर्च का पाउडर, आप चाहें तो काली मिर्च यूज़ करें, हम इस तरह से सॉफ्ट वाली चीज यूज़ कर रहे हैं, दो ट्राइंगल्स, आप चाहें तो प्रोसेस्ट या चड़र कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, फ्लेम को लो रखके तमाम चीजों को अच्छी तरह से मिलाकर हमें एक थिक सॉस तियार कर लेना है, सॉस अच्छी तरह से गाड़ा हो गया है, चीज भी मेल्ट हो गई है, हम इसमें मैकराणी डाल देंगे, जो हमने बॉइल करके तियार रखे हैं, साथ में हम इसमें चिकन भी डाल देंगे, अच्छी तरह से तमाम चीजों को मिक्स कर लेंगे, अच्छी तरह से मिक्स करने के बार हम फ्लेम को बन कर देंगे और इसे एक अलग बोल में निकाल लेंगे, हमारा मिक्स्चर थंडा हो चुका है, हम अब इसके बॉल्स बना कर तयार करेंगे, हातों को हमने थोड़ा सा ओयल लगा कर ग्रीस कर लिया है, इस तरह से हातों पर थोड़ा मिक्स्चर लेकर हमसे फैला देंगे, स्प्रेड कर देंगे, इस पर हमें मौजरिला चीज डाल देना है, मौजरिला चीज को हम इस तरह से उंगलियों से अंदर प्रेस करेंगे, और इस तरह से इसे उठाकर बंद कर देंगे, बॉल की तरह, बस यह रेडी हो गया है, हमने इन्हें बनाकर 10 मिनिट के लिए फ्रेज में रख दिया था, ताकि यह अच्छी तरह से सेट हो जाए, अगर आप इन्हें स्टोर करना चाहते हैं तो इसी तरह इन्हें आप स्टोर कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे, स्टोर करते समय एक के उपर एक आपको बॉल्स नहीं रखना है, किसी भी कंटेनर में स्ट्रेट लाइन में रखना है, एक के उपर एक नहीं रखना है, अगर आप एक के उपर एक रखना चाहते हैं, तो आप उस पर पार्शमेंट पेपर, बटर पेपर कुछ भी रखके, उसके उपर दूसरे बॉल्स रखें, तो यह आपस में चिटकेंगे नहीं, हम इने सबसे पहले मैदे में डस्ट करेंगे, बाद में अंडे में डुबा लेंगे, अंडे को हमने बीट कर लिया है, थोड़ा सा नमक डाल कर, अंडे में डिप करने के बाद हम इसे ब्रेड क्रम्ज में डालेंगे, यह पैन को ब्रेड क्रम्ज हैं, जिसे हमने घर पर बनाया है, इसका लिंक हम उपर दे रहे हैं, आई बटन क्लिक करके आप इसके वीडियो पर जा सकते हैं इसे आप जरूर बनाएं इससे हमारी जो फ्राइ आइटम्स है बहुत ही अच्छी और प्रिस्पी बनेगी हम अभी इने फ्राइ करेंगे अजैंड़िम्स है स्क लूत मेंज़िम्स तो दोस्तों कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो, तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें और शेर करें, मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में, एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ, तब तक के लिए, टेक केर, बबाए, झाल झाल झाल